hello friends, आज हम लोग देखने वाले हैं एक हैवी साइज़ की कुर्ती की कटिंग। हैवी साइज़ में बहुत से लोगों को बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे इसमें लंबाई बयालीस इंच का है, चेस्ट अड़तालीस इंच का है, कमर छियालीस, हिप चौवन, शोल्डर पंद्रह इंच है, सामने गला सात और पीछे गला साढ़े चार है ना। चाक से नीचे ऊपर तक की दूरी जो बीस इंच है, आस्तीन, मोहरी और आर्महोल। आर्महोल इसमें आपको थोड़ा सा कम लगेगा। लाइक अगर आर्महोल की बात करें तो यही आर्महोल आपको चालीस इंच चेस्ट में भी मिलता है, बयालीस में भी मिलता है, अब यहाँ पर अड़तालीस में भी मिल रहा है। तो अप्लाई कैसे करते हैं मेजरमेंट्स को और कैसे सही Fitting देनी चाहिए, किस प्रकार से इसकी एक्यूरेट कटिंग होती है, आज इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं। तो चलिए साइड करते हैं इस मेजरमेंट को और शुरू करते हैं इस वीडियो को। हम यहाँ पर पेपर पे कटिंग देखेंगे। पेपर पे क्यों? ताकि पूरे निशान आप लोगों को क्लियर समझ में आए। वैसे तो आपको पता ही है कि कपड़ों को किस प्रकार से बिछाया जाता है, क्या क्या चीज़ें करनी है। तो एक स्केल लेंगे, सबसे पहले लेंगे सीधा निशान, और ये है एक नॉर्मल kurti है ना, कॉलर वाली या फिर बोट नहीं, ऐसा नहीं है, एकदम सिंपल सी kurti है। सबसे पहले आपको यहाँ पर लेना है एक सीधा निशान, उसके बाद आधा इंच नीचे एक और निशान, ठीक है। ये दो निशान आपके कॉमन रहेंगे क्योंकि आपको पता है कि पीछे का पल्ला आधा इंच बड़ा रहता है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, ऊपर का हिस्सा है तो यहाँ पर देखो दो स्टेप्स होते हैं कुर्ती कटिंग करने के। एक तो आप पहले लेंथ की तरफ बढ़ जाओ, दूसरा होता है कि आप पहले शोल्डर को मेजर कर लो। तो पहले जो देखते थे उससे कुछ डिफरेंट, मतलब कि आज हम लोग देखेंगे लेंथ की तरफ बढ़ने के लिए, है ना। ऊपर रखेंगे टैप दूसरे नंबर पे, फ्रंट लंबाई पे, ये इस तरह से। अब समझने वाली बात यह है कि यहाँ पर हम निशानों को किस किस प्रकार से लगाएंगे। तो हम सबसे पहला निशान डालेंगे साढ़े पाँच इंच पर, ठीक है, ये आपकी चेस्ट लाइन हो जाएगी। दूसरा निशान डालेंगे हम कमर के लिए। अब ये कमर के लिए कितने इंच पर निशान लेना चाहिए, ये चेस्ट और लेंथ के ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पर हम ये निशान कितने पर लेंगे, अप्रॉक्स साढ़े चौदह पर, ठीक है। और हिप के लिए यही निशान हम ले लेंगे इक्कीस पर। तो देखो अगर लेंथ कम है kurti की, है ना, तो लेंथ kurti की तो ज़्यादा हो सकती है, kurti की मैं बोल रहा हूँ सॉरी, अगर पहनने वाली जो लेडी है उसका लेंथ कम है तो आपके ये जो निशान है ये कम पर आएंगे। उसके बाद आ जाएंगे हम डायरेक्ट फुल लेंथ, मतलब कि 42 इंचेस पर। तो ये हमने चार निशान लगाए शोल्डर निशान को छोड़ने के बाद। उसके बाद फोल्ड करने के लिए आप नीचे एक्स्ट्रा जो भी मार्जिन देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। शोल्डर निशान, फिर चेस्ट लाइन, फिर कमर लाइन, फिर हिप लाइन और उसके बाद ये दामन, सबको सीधा सीधा लेना है। ये देखो, ये इस टाइप से पूरा आपको सीधा सीधा लेते जाना है। अब आ जाएंगे यहाँ पे, चलो सभी को हमने सीधा सीधा मिला लिया। अब आगे क्या करना है, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं ताकि आपको स्पष्ट रूप से समझ आए कौन सा चेस्ट है, कौन सा कमर, कौन सा हिप, ठीक, और ये नीचे वाला दामन। तो ये चार चीज़ें हैं।
अब यहाँ पर समझने वाली बात क्या है, जैसे सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हम कहाँ से, शोल्डर से, क्योंकि भले ही आप लेंथ वगैरह ये सब सीधे सीधे खड़ी खड़ी निशान लगा लो, लेकिन शोल्डर आपको नापना ही पड़ेगा उसके बाद। तो शोल्डर ध्यान देंगे, बॉडी पर शोल्डर कितना है उसके हिसाब से यहाँ पर माइनस किया जाता है। अगर मान लो कि आपने पुराने सूट में शोल्डर लिया हुआ है तो पुराने सूट के हिसाब से आप लेंगे। मान लो बॉडी पर शोल्डर आ रहा है पंद्रह इंच, तो उसका हाफ करने पर होता है साढ़े सात, ठीक है। अब आपको बनाना है डीप गला, आपको देखना पड़ेगा आपका पीछे का नेक कितना है, मात्र साढ़े चार, और सामने एकदम नॉर्मल है। डीप गला बनाना है डेढ़ इंच माइनस करेंगे, नॉर्मल गला बनाना है एक इंच माइनस करेंगे, ठीक है। और उससे कम बनाना है, मान लो बोट नेक बनाना है तो आप और कम माइनस करोगे, आधा इंच ही माइनस कर लोगे, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट आपको समझना पड़ेगा। गले की चौड़ाई हैवी साइज है, गला भी ज़्यादा खुलेगा, तो यहाँ पर आप ढाई इंच से कम किसी भी हालत पे नहीं खोलेंगे, आप चाहे पौने तीन, तीन इंच तक के गले खोल सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। इतना गला खोलने के बाद आप क्या करोगे, जैसे यहाँ पर हमने तीन इंच गला खोला, हमने एक इंच शोल्डर को कम किया हुआ है, तो यहाँ पर शोल्डर गिरने की प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहीं पर मैं आपको एक चीज़ बता दूं, अगर आप सोचेंगे कि साढ़े चार इंच बस तो खुल रहा है पीछे का गला, उस कंडीशन में अगर आप शोल्डर को मात्र आधा इंच माइनस करोगे तो उस कंडीशन में जब आप तीन इंच का गला खोलोगे ना तो शोल्डर गिरने की प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। अगर मान लो यही गला आपको साढ़े तीन इंच खोलना रहता है तो शोल्डर थोड़ा सा और हम माइनस करते हैं। अब यहाँ पर मजेदार बात यह है कि पीछे का गला कम है, साढ़े चार इंच बस है, तो हम क्या करेंगे, शोल्डर को आर्म होल की तरफ डाउन करेंगे। ये देखो, क्योंकि ये हमारा जो टेक्निक होता है डीप गले का उस तरह से नहीं बनेगा, क्योंकि डीप गला नहीं है इसलिए साढ़े चार इंच डीप नहीं होता, तो नॉर्मल है, नॉर्मल से भी कम है, तो ये आपका आर्म होल की साइड डाउन होगा। डाउन करने के बाद देखो यहाँ पर कितना आया, ये साढ़े छः टोटल आ रहा है, ठीक है। तो ये साढ़े छः का निशान आपको यहाँ पर भी ले लेना है और स्केल से इस निशान को सीधा इस तरह से मिलाएंगे। उसके बाद आपका जो डाउन वाला निशान है वहां से ये जो लाइन है ये कितनी आ रही है, ये पाँच इंच की आ रही है, ठीक है, मात्र पाँच इंच की आ रही है। अगर आप चाहें, जैसे मैंने बताया कि शुरू में जो आपके निशान हैं एक दो तीन चार, उसमें से आप ये चेस्ट वाली लाइन को छोड़ भी सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जैसे मैंने साढ़े पाँच पे लिया तो आपको जोर कैसे पता लगेगा कि आप इस निशान को कितने इंच पर लेंगे। तो देखो हेवी जो साइजें होती हैं उसका मैं आपको कैलकुलेशन बता रहा हूँ कि किस प्रकार से आप आर्महोल गोलाई को मेजर करेंगे, क्योंकि ये चीज़ें ज़्यादा ज़रूरी हैं, है ना। बेसिक कुर्ती की कटिंग हमने बहुत सारी देखी, बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ आपने जान लिया है, लेकिन इन चीज़ों को समझते हैं जिसके बारे में हमने अभी तक डिस्कस नहीं किया। आर्म होल को आप कैसे मेजर करोगे, तो पहले लगाएंगे चेस्ट का निशान। चेस्ट कितना है, यहाँ पर है अड़तालीस, फोर्टी एट, तो ये हो जाएगा बारह इंच, चौथा हिस्सा। बॉडी का मेजरमेंट है तो लूजिंग अलग से डालोगे और नॉर्मल मेजरमेंट है तो लूजिंग डालने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। मान लो यही बॉडी मेजरमेंट है तो आप क्या करोगे, पौना इंच अलग से लूजिंग डालोगे, पौन इंच, एक इंच भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर बॉडी का मेजरमेंट है तो, ठीक है। अब यहां से हम आर्महोल गोलाई को नापेंगे।
हमको गोलाई कितना चाहिए, मात्र 19 इंच का। तो ये इस तरह से टेप और जैसे आपकी गोलाई घूमती है वैसे आपको नाप लेना। 19 मतलब साढ़े नौ, तो भाई बराबर तो बैठ रहा है, मतलब यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। तो अब आप यहाँ पर आर्महोल की गोलाई शेप किस प्रकार से नापोगे उसको देखिए। यहाँ पर हम ये वाला जो डाउन वाला निशान है इसको डाउन नहीं कर रहे हैं, आर्महोल का जो शेप है, कारण क्योंकि ये बहुत बड़ा हैवी साइज है और आर्महोल का जो इसमें वो वाला पोर्शन होता है साइड एरिया वाला, वो बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो एक इंच और ये पौने दो इंच। अब राउंडिंग शेप देते हैं इस प्रकार से। अब आपके मन में ये प्रश्न होगा कि सर क्या पाँच इंच साढ़े पाँच इंच जो आपने निशान लिया है उसमें ये आर्महोल फंसेगा तो नहीं बॉडी पे जाने के बाद? तो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि आपको जितनी गोलाई चाहिए उतनी गोलाई आपको मिल चुकी है, आपको ये मेज़र करना है, ठीक है। और चूँकि बड़ी साइज़ हैवी साइज़ की कुर्तियों में क्या होता है, साइड पोर्शन जैसे मैंने बताया उधर बहुत ज़्यादा भगता है आर्महोल, तो उस कंडीशन में आपका जो आर्महोल शेप जितना आना चाहिए उतना आ गया तो फिर कोई दिक्कत नहीं होने वाली, ठीक। अगर आर्महोल कम हो रहा होता, जैसे हमको 19 चाहिए, 19 नहीं मिल रहा होता तो प्रॉब्लम होती। अभी हमने प्रॉपर नापा, 19 इंच आया, कोई दिक्कत नहीं है। चेस्ट लाइन हमने कवर कर लिया, आर्महोल गोलाई देख ली। अब आते हैं कमर पर। कमर जो है वो आपका 46 है, मतलब चेस्ट और कमर पे ज़्यादा अंतर नहीं है, तो सीधा सीधा ये कितना हो जाएगा आपका 11 और आधा इंच और साढ़े ग्यारह इंच, ठीक है, ये ऐसे। फिर डेढ़ इंच यहाँ पर भी मार्जिन, लूजिंग हम नहीं डाल रहे हैं बॉडी मेजरमेंट की, ध्यान रखना, अगर आपने बॉडी से नाप लिया तो अलग से डालना पड़ेगा आपको। अब हिप, हिप इसमें बहुत ज़्यादा हैवी है, चौवन इंच का है, तो चौवन का चौथा हिस्सा कितना होगा ये भी कैलकुलेट करना बहुत से लोगों के लिए मुश्किल हो जाता है, तो मैं इसका सिंपल सा तरीका बता रहा हूँ। देखो क्या करोगे आप, सीधा सीधा ना दो भागों में डिवाइड कर लिया करो। जैसे चौवन है तो उसका आधा कितना होगा, सत्ताईस, ठीक है। अब सत्ताईस का आधा कितना होगा, साढ़े तेरह। तो इस प्रकार से निकाल सकते हो अगर चौथा हिस्सा डायरेक्ट कभी-कभी कैलकुलेट नहीं समझ में आता तो। हाँ, अगर आपका मैथ्स एकदम क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है तो फिर बनाइए, ठीक। साढ़े तेरह इंच पर यह निशान और एक इंच का यहाँ पर मार्जिन आएगा। हिप पर हमेशा एक इंच ही मार्जिन छोड़ा जाता है। अब आ जाते हैं दामन पे। दामन को केवल जितना हिप है उतना ही लेना है, एक्स्ट्रा नहीं रखना है। तो वही साढ़े तेरह और एक इंच का यहाँ पर भी मार्जिन, ये दोनों पर एक इंच का मार्जिन कॉमन रहेगा। अब इन निशानों को स्केल से आपको मिलाते चलना है, ठीक है। ये देखिए, अब इन निशानों को मिलाना है इस प्रकार से आपको पूरा ये कंप्लीट कर लेना है।
केवल कमर से लेके जो हिप तक की लाइन है वो इसमें क्रॉस आएगी, मतलब थोड़ी तिरछी आएगी ऐसे। और ये कुर्तियों में आमतौर पर होता ही है, है ना, कभी-कभी ही हिप और कमर कम ज़्यादा ऐसा हो, बहुत रेयरली केस होता है। बाकी हिप का साइज़ चेस्ट से ज़्यादा ही होता है हमेशा, ठीक है। इतना करने के बाद आ जाते हैं हम किसमें, फ्रंट नेक पर। सामने का गला एकदम नॉर्मल है सात इंच का, तो इस तरह से सात इंच नाप करके आपको मार्क कर लेना है और इसमें निशान लगा देना है गले का। तो गले का जो निशान है वो कैसे लगाएंगे, मान लो कि आपको यहाँ पर सिंपल सा गोल गला बनाना है, जितना ऊपर आपने चौड़ाई दिया उतना ही नीचे चौड़ाई दे दें और गोलाई घुमा दें। ठीक, गले का जैसे ही निशान लगा उसके बाद आपको ये गोलाई घुमा देनी, ठीक। तो आपका फ्रंट नेक, इसको जस्ट ऊपर ऐसे उठाएंगे और पीछे का जो गला है उसको भी बना लेते हैं। तो ये पहले ये मार्क आप ध्यान देना, ये इस टाइप से। अच्छा चलो इसको पहले कटिंग कर लेते हैं क्योंकि वो पूरा शेप बनाना पड़ जाएगा, आर्म होल दुनियादारी दिक्कत हो जाएगी। तो पहले इसको फटाक से काट लेते हैं। पर कटिंग्स मंगाना चाहते हैं सूट के, प्लाजो के, सलवार के या किसी भी तरह के कुर्ते पैटर्न्स के, डिस्प्ले पे हमारा व्हाट्सएप नंबर चल रहा है, आप उस पर इंक्वायरी कर सकते हैं और ये जो सभी पेपर कटिंग्स है उसको आप मंगा सकते हैं। देखो ये शोल्डर ना पीछे पल्ले का भी आपका इस तरह से डाउन, ठीक है, इसको हम भूल गए थे, कोई नहीं, कटिंग के टाइम कर लिए, नहीं तो दिक्कत हो जाता। ये देखो अब आपका आर्महोल शेप सब कुछ कट गया तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली, ठीक है। ये कट्स लगा लेना, सिलाई के वक्त बहुत काम आते हैं। अब हम इस पेपर को इस तरह से उठा सकते हैं। ये देखो फ्रंट में सबसे पहले क्या होगा, एक तो आप गले की कटिंग कर दो, आर्म होल की, शोल्डर की, है ना। शोल्डर आपका इतना छंटेगा, पहले ही बताया था मैंने, पीछे पल्ला थोड़ा बड़ा रहेगा। उसके बाद आर्म होल को छांट देना है और गले की कटिंग कर देना है। इससे आपका फ्रंट पोर्शन बिल्कुल रेडी है। डबल फोल्ड कपड़े पर रखो और काट दो, ठीक। ये गला, अब आ जाते हैं डायरेक्ट पीछे पल्ले पर। तो पीछे पल्ले में क्या है, केवल गले की कटिंग करनी है, बाकी कुछ नहीं करना है। और गला मात्र इसमें कितना है, साढ़े चार इंच का, और इसीलिए तो ये शोल्डर आर्महोल जो मैंने सबको समझाया वो इसी के कारण, ठीक है। साढ़े चार इंच का आपका ये नेक हो जाएगा पीछे का। इस तरह से सीधा निशान लगाएंगे और जो भी आपको गले का शेप देना दे सकते हो। यहाँ पर हम हैवी साइज के हिसाब से ज़्यादा तामझाम ना करते हुए सीधा पीछे गोल गले का शेप देते हैं और इसको भी काट देते हैं। अब लास्ट में हम लोग देखेंगे आस्तीन। आस्तीन का जो मेजरमेंट है वो बहुत ज़रूरी है, किस प्रकार से लेंगे और क्या-क्या चीज़ें करनी है वो मैं आप लोग को अभी समझाता हूँ। इसको करते हैं साइड। देखो बहुत ज़्यादा डिटेल एक्सप्लेन करने के चक्कर में ना, बहुत कुछ बताने के चक्कर में वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है। तो आस्तीन के लिए हम एक अलग से पेपर लेंगे और आस्तीन में भी कुछ नया नहीं बताऊंगा, केवल आर्महोल को सेट करना बताऊंगा, जो कि आज के इस वीडियो का टॉपिक है कि भाई हैवी साइज़ अगर आप बना रहे हो तो आर्महोल को कैसे सेट करेंगे। और बहुत ज़रूरी चीज़ है ये। अगर आप आर्महोल को नहीं समझ पाए, देखो आपको आस्तीन जैसे लेना है मान लो आठ इंच का, पहले सीधा निशान लोगे, फिर आस्तीन क्या है आठ इंच लंबा है, तो आठ इंच का लेंथ, जिसमें आप सीधा निशान कितने पर लगाओगे, साढ़े आठ पर, आधा इंच मार्जिन ज्वाइंट के लिए, ये ऐसे देखो। उसके बाद निशान को सीधा आगे बढ़ा लेना। अब इसकी गोलाई कितनी है, साढ़े सात है ना, तो ये साढ़े सात का निशान और डेढ़ इंच का मार्जिन, डेढ़ इंच मार्जिन सभी साइज़ के आस्तीनों के लिए कॉमन रहेगा। अब इसमें मज़ेदार बात क्या है कि इसका आर्महोल है उन्नीस, नापेंगे कहाँ पर, सबसे पहले तो डाउन करके, नीचे डाउन करके चार इंच पर आप मार्क कर लें, चार पौने चार यही निशान रहेगा, ठीक है। चार इंच डाउन आकर के निशान लेना है, किधर से डाउन आना है भाई, उस साइड से आना है, ठीक है, गोलाई की तरफ से नहीं, ऊपर की तरफ से, जिधर Fitting होना है उस साइड से। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये इस टाइप से नापेंगे, देखो साढ़े नौ, थोड़ा सा टेप को राउंड करके भी नाप सकते हैं, कैसे घुमाते हैं हम टेप को, तो ये नॉर्मली आप इस तरह से नापो साढ़े नौ, और चूंकि ये आपका क्या है आर्महोल है, थोड़ा बहुत अगर आस्तीन का एक्स्ट्रा भी रह गया तो चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे साढ़े नौ है, पौने दस भी आ गया तो भी कोई दिक्कत नहीं है, है ना, कम नहीं होना चाहिए। डेढ़ इंच यहाँ पर भी अलग से मार्जिन। तो ये आर्महोल डायरेक्ट आप नाप करके इस तरह से अप्लाई कर सकते हो, ज़्यादा ताम झाम करने की ज़रूरत ही नहीं। बस हाँ, यहाँ पर आस्तीन का जो शेप है वो इस टाइप से घुमाना ऐसे, ठीक है। और उसके बाद क्या करेंगे, इसका जो एक तरफ का पल्ला छंटता है फ्रंट, ये देखो इस टाइप से आपको ये कर लेना है और डबल फोल्ड कपड़े पर रख करके काट लेना है। I hope आप लोग को ये जो कटिंग है ये समझ में आया होगा। आस्तीन की कटिंग जिसमें सबसे ज़रूरी है आर्महोल, है ना, गोलाई लंबाई तो कोई भी लगा लेगा, आर्महोल को सेट करने में थोड़ा सा दिक्कत आता है। आस्तीन की कटिंग के ऊपर में मैंने बहुत सारी डिटेल वीडियोस ऑलरेडी दे रखी है, तो आप जाकर के वो वीडियोस भी देख सकते हो। और कुर्ती कटिंग के ऊपर भी इस चैनल पर बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। तो I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो उसको लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। बाकी मेरा जनाब से फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।